शिमारू कॉमेडी से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें करपूर गोरं करुणावतारं संसार सारं भुजगेंद्र हारं सदावसंतं हृदय आरविन्दे भवं भवानी सहितं नमानी मैंन के लाल मैंने अपने बेटे का नाम राजा क्या रखा वो तो सचमुष राजाओं की तरह जीने लग गया एक नमबर का निकमा और नाकारा हो गया उसकी हराम खुरी के आलत चुड़वा दे और महनत करना सिखा दे मैं तेरे चर्णों में एक सो एक रुपय का परसाद चड़ाओंगा है मागन चोर मेरा बेटा एक नमबर का काम चोर तेन भर आवारा सांड की तरह गाउं में फिरता रहता है लड़कियों की मट्किया पोड़ता रहता है उसको अपनी तरह नटखट नहीं राम जी की तरह आदर्श वादी बना दे मैं एक सो एक रुपया और चड़ाओंगा उसको पास करा दो फिर मैं तुम्हें कभी तंग नहीं करूंगा और एक से रुपया और चड़ाओंगा जय कृष्ण मुरारी जयराम जी के शिवना जी जयराम कहां भागे जा रहे हैं कुछ भगवान पर पैसे वैसे तो चड़ा के जाईए अभी मेरा काम थोड़ी वह जो मेरे बढ़वा एक पैसा नहीं मेरे पास अरे क्या शिवनाज जी भगवान के सामने खड़े-खड़े बहाने बना रहे हैं नहीं पड़ी जी आपके सरकी कसम कल मैंने मंडी में गेम बेचा हजार रुपे मुझे मिला पैसा नहीं मेरे पास समझ गया मैं उसके लिए प्राथ्ना कर रहा हूं उसने मेरी जी भी साफ कर दी कि यह जी करे कि पास नाम राजा जी रखा है ता पूर्लाता है तो ऋसे राजा कहने वाले आप कौन होते हैं ऐसे राजा जी कर दूं के यह घॉत पारी इना तो मुझे लूब ये सबाइब起off तुमाहें किया मेरे लाल ने ऐंक्र बड़ा ला लिया हाराम मेरा उपार रुपक साथ काथ क joue अर है तुमारे आप यह नगा रहा आप यह पो क्या आप एसे debout कर दो अलब तक नहीं है परसों से दूले की तरते या कि गूम रहा हूं सर पे दुल्ले की पगड़ी तन पे दुल्ले का जोड़ा जेब ये देखो चम चमासता सेरा अरे बरसों से पंडित को भी तियार करके बैठा हूं अरे चार पाच बार तो अकेले फिरे लगा चुका हूं लेकिन दुलन ससरी है कि मिलती ही नहीं है मिल जाएगी पिताजी नहीं है ना मेरा नाम तो शाती डाल रख दिया था पर उसके लाल की शादी तो उई नहीं पागी है अब क्यों बात को शैतान की आत के तरह लंबा करता जा रहा है बोलता क्यों नहीं कि मिठाई किस खुशी में बाट रहा हूं तो ये तो आपकी आखों का तारा आपके खांदन का चिराग आपके कड़िजी का टुकड़ा अरे आपका नूर नजर आपका बेटा राचा जी पाट रहा है तुम क्या है कर रही हो एक तो हराम खोर ने मेरे जेब से हजार रूपे चुरा लिए उपर से इमामा भांजे लट्डू खा रहे हैं जी जा जी हम दोनों अकिले थोड़ी ना खा रहे हैं वो तो पूरे गाउं को खिला रहा है पूरा गाउं जी जी जा जी ग पूरे गाउं का मुह मिठा करा दिया उसने आव बच्वा हुँ नवस्ते शिर लट्डी नवस्ते जाओ तुझको भी मेरे बेटे ने लट्डू खिला दिया है उनकी क्या मजा जे मुला लट्डू खिलाएगा अला मैं तो इंसान हूं उसने तो गाय बैस बैस बिली रभी लट्डू खिला रहा अवव लाया ना तो मेरा बेटा उवड़ा है और मैं उसको मारनी क्विए लाठी लेकि घूमरो ये बचाए ने मिठाई होनी चाहिए थी अरे बाद मिठे आर गई मुखोल मुखोल तेरा मुखोल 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 बोब देरा एक मिर्ट लो सब लो लो देरा भाई एक मिर्ट दे रहाऊ अरे मासल जी मासल जी आप तो लड्डू कही है मगर किसकुशी में लड्डू बाट रहे हैं आप यूग में बेटा पास नहीं हो सकता क्या मज़क रहें आप यह मज़क मैंने नहीं यह मज़क आपके बेटे ने आपके साथ किया है पूरी क्लास में एक ही लड़का फेल हुआ है वो भी आपका बेटा राजा जी आप सच कह रहे हैं मैं सच कह रहा हूं पूरी क्लास में इतनी बुरी तरह से फेल हो गया कि पूरे कॉलेज के मुमें कालक खोद दी उसने यूनिवर्स्टी वालों ने यहां तक बोल दिया कि द आज अगर आज अगर आज और ने वालों में तुम अभाने तक बागेंगा भाग वो तो कर दो कर दिए मिचमें दिवार खड़ी कर दिवार वर्लामें बाग जाता पिछे से वड़ाया और मिठाई बढ़ता है अब दिन भर जाओगे पहलों के पतले काम करोगे भाणते मैं किस एंगल से लगता हूं जो मुझे बैल की तरह जोतेंगे यह तो फिर भी लगता है मैं तो पिल्कुल निन लगता है यह तो आड़ी कमाल खृभी ने जोड़े जाते यह बढ़ता हैं तो ने वन्बई का नाम सुना है अब पैसा होता है यह स्मगलर बन गया यह कर दो आज का अधर आग रहा है तू आप पागल हो गया मुंबई जद्दार आदमी हो मैं जिद्दर से मिन करता हूं ना सब मेरे को सलाम ठोकते हैं सब्सक्राइब करता हूं मेरे नीचे काम करते हैं मेरे अच्छा कितनी है दस हजार महीना समझ गया यार यह दिन वर कुट्टे की तरह काम करता है क्या बात करता है काम ठाटते रहता हूं मैं आप इसमें हर कंडिसंट की हवा खाता हूं और सुण मुश्किल से आट-दास फायर मेरे सामने आती है करता हूं लटा देता हूं अंपर दिया में पास किया है बैट सीफनी की उसके लिए इसके लिए हो बहुत जुरू दूरिय काम करतना रप्र उप्र उठा स्था तू आठाने हैं ना चल के राक हो गया क्या कोई बात नहीं नहीं वो जिस गोबर की बात करके गया है ना उसी गोबर को एक दिन उसके मूँ पे थोप देना तू जी जजी जी वांड़ जा कुछ कियाना चाहता है बात तो कहने वाली नहीं लेकिल मैं कहना चाहता हूं कि मैं मुंबई जाना चाहता हूं बाबुजी रहरा है देला तब से इसका दिल फटपटा रहा है कि मैं भी मुंबई जाके नौकरी करूं सब्सक्राइब करते हैं तो कुछ नहीं मिलेगा पैसे करा जोगा तो बहुत कुछ मिल जाएगा क्या मतलब सुनिए जी लो जी जी बता देगा जी मैं बताती हूं उस रजिस्ट्रार की हतेली गरम कर दी और उसे दिजी तयार कर वाली तो तुम्हारा मतलब यह कि मैं इसको बिना परिक्षा पास किये वे रिश्वा देकर पीए की डिग्री दिरवादू हां तो क्यों नहीं उसे फॉरण ना वह कौन से बस की डिग्री बनाई जी बस की नहीं एंबी बीएस की डिग्री हां यही डिग्री बनाई और आज देखू ना वही जिंगुर मोती खांदानी काम छोड़कर रहा है और अंदा धुन पैसे कमा रहा है क्यों और जी जा जी मुंबई में टॉप का जूतों का डॉक्टर है तुम अपनी बेहुदा तलीलों से मुझे ब्योकूफ नहीं पना सकती हो मैं अपनी सारी से लगी अपने नियम अपने हुसुलों से गुजारी है इसके लिए मैं अपनी नहीं नहीं तोड़ सकता इस घर में 40 स्रटिफिकेट और इस्वर्ट की ड बेटा तो फिकर मत कर तुझे सर्टिफिकेट मैं दिलवा के रहूंगी शादी बंजे मेरे बगर बोर मत कर मुझे चीक है यह ले शादी और मेरे चांद के लिए एक अच्छा सा बीए का सर्टिफिकेट ले करा जी जी तू फिकर मत कर मैं ना रजिस्ट्रार के पहले तो प पैर दुलाई करियो तुम अच्छी है तुम बड़ी भोड़ी है मेरी जीजी है यह लिए यह आवाद किसी आरी यह क्या है आर्थी आर्थी किसकी अपने कौन अपने राजा जी की धन्यदान्य सुतानिवता मनुशोमत प्रसादी अरे यह किस खुशी में आप इसकी जी मुबारक हो आपका बेटा बीए में फर्द क्लास पास हुआ है और मुंबे भी जा रहा है काम करने सर्वबांगाव मिनेर मतलब आज तक यह जितनी भी बेहुदा फरमाशे करता रहा तुमने साब पूरी कर दिया अब यह भी पूरी कर रही हो क्यों ना करूं मेरे बेटा गाउं से बाहर अजनभी शहर में जा रहा है वहां उसके रहने का बंदोबस्त खाने का बंदोबस्त यह सब कौन करेगा आपी को तो करना है ना मा वह रस्ते वाली बाद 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 अरहां जी सुनिए रास्ते में मेरे बेटे को गालिया मत देते हुए जाईएग तुमको तो में रास्ते भरी इसकी पूजा करता रहूंगा अरे वाद भाया इकोनोमिक्स में हन्डेड में से हन्डेड इंग्लीश में हन्डेड में से 98 अरे हिस्ट्री में 95 और जोगरोफी में 99 इसको आप नंबर कम कहते हो अरे भाया तब यह थीक होती तो क्या सौ में से डेड़ सो ले आता नहीं तो करने चीए न क्यों माम है बिल्कुल ठीक बांड जे जी मेहनत करने में क्या अरज है वैसे भी मेहनत करने में ना कुछ घिसता नहीं है वा वा मिस्टर राजा तुम बहुती महान हो धन्यवाजी में हद जहीन और हुश्यार लड़के हो मेरा आफिस तुम जैसे पढ़ाई से भी ज्यादा पड़े लड़के को काम पर रखने के लायक नहीं है धन्यवाजी भाण जे आपके कहने का मतलब यह है कि मेरे भाण जे के लिए नोकरी का यहां कोई चानस नहीं है नहीं जी मैं तो इनको हाथ जोड़कर प्रार्थना कर सकता हूं कि अगर यह मेरी ऑफिस में काम कर ले तो मेरी ऑफिस की तक्दीर में चार चान लग जाएंगे आपका बड़ यह एक इंसान है कि इसने इस संसार में पैदा होके ना पूरे संसार प्यासान किया है अगर सोने को छू देना तो वह पथर बढ़ जाएंगे मतलब और मेरे कहने का मतलब है ये पत्थर को छू देना तो वो सोड़ा बन जाए ओ जी ये तो अगर बंदर जमीन में एक ठोकर मार देना तो वह तेल का कुण निकड़ा है तो मेरी जमीन में ठोकर मरवा दो इससे या तेल नहीं निकलेगा सेट अच्छा मैं आपको प्रातना करके कहता हूं कि आपसे ज्यादा सिनियर लोग भी हैं तो उनसे ज्यादा पगार आपको दे नहीं सकूंगा आपको सिर्फ महने का 5000 रूपया दूंगा चलेगा 5500 कम है कम है तब मामे घंचलें का था करना यहां तो कि आभूार गया और पुचाल आगया क्या अरे भूचाल के बाप आगया मामे अरे आपिस पहुच्चना थो तु मुझे आरद यहां जखाने वाला ता मामे अरे तहिक निटेंसे भी और था तो खज़्सरी को स्वह्ट हैं अरे आढ खुण हए पढिया ऋपometr जब तक तेरा नबर आए बसमें बैट नेखा तब तक मैं तेरा कर दूंगा तयार तो हो तियार क्या होना आत्omi अत्तियार क्या लग्या किरूम ले पकड़ यह ले निकाल मदे में न है सब फुर्ट और ला कि खोटेसे ना अच्छा बच्छा तोर वह पुरब आई अरे अरे बात पे बात पे अरे मूटो के ला कर लूँ ओ हो छो ले डाल इस पे अब च्छा करोगे और मैं इसको गोड़ूँगा बैं गोड़ता रहूंगा तुम्मालता रही हो साड़ी भी कोड़ानी है तेर प्रजाची राजाची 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 राजा औरे दाड़ी बढ़वाते में बात नी करते मामे, किसी दुसरों पच्छे के बास थर्मों से क्या ने, वो गणबड़ हो गई न, वो पानी कतम हो गया इसका अब बच्छे पानी ते पिरा अरे बना दिया न, एक तम दर्मेंदर ते रेको अच्छा दर्मेंदर मुझके बोला लाइब तु मार रहा हाहा अरे क्या कर रहा अब? न, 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 एसे कर रहा जैसे होड़ी आ गई हो अरे अल्ला मुझ पोश्रू मामे, लाल लूंड़ी ते अरे अरे क्या कर रहा अब? अरे अरे इतला काम नहीं होता यार, काम नहीं होता मुझसे आजाओ अरे जाओ कि दर वास आए, अभी बेट जाओ, बेट जाओ समाड़ ए, समाड़ ए, अच्छे दे बेट जाओ अच्छे दे काओं, मैं अभी आताओ इक कळवा? वह बभाक के अंड़िय कि अर्ष को अलोग सेंट शहर में हैं की जया है आप्जांतलय को अंग में क्या से जाना मिलत भी ओस्ते हैं इंच जो भी म५श들 है बुममें शहर यारी किसी प्रबिर नहीं है यह मेरी गड़ी है अरे का लाखों की गड़ी और कहा चाल चाना में गोबर उठाने वाला तूँ खलवा चुप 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 एक वर सुन मैं तरे को बताता हूं चक्कर की है उज़रा अंदर जाके देख कोण है जाके देख लिए नाया है एक करोन पतीबाप की बिटी है मैं इसको पशा चादी कर लिया हूं और इसके पैसों पर आइस कर रहा हूं क्या आए नाया लेंगन से आया हूं अगली बार जया मिलेगा तो काली चरण के नाम से भुड़ाना खला नाम से याँ ठीक लगुरबदा जड़ू मर् गढडरफुरी करोड़ो पती की बेटी का पती बनकर खुथ करोड़बदी बन गया मेरे बिए लड़की से मिला दे जिसका वाव क्रोड़पती हो बिए ओ गॉड़ को लुड़ कर दो कर दो कुछ लनने की लिए क्या आप चानक पीछ में आगए तो मैं तुम्हें क्या करती है कób पएसा आगा तो चर्वी चड गए ठीज रहा ये क्या मंज़ रहा है वुछ नहीं जुए और थोगीं पिठे लेày को ये करोडबस पफिशतराए के नाम सुना है से और बता शाहर को सबसे बड़ा रही सबसे पढ़ा सत्जितु सर्क जबाल हे नीकृतव नुक्सान है हमें बताई हम आपको पैसे देरेंगे तो ठीक है निकाल लिए 50,000 रुपए 50,000 एक मिनटी वाइसाब ये क्या गुंडा करती है अरे काई की गुंडा करती है हम तो इंसाम मांग रहे हैं वो जो को मेरे ठेले के अलत अगर मैं मर जाता तो तो अरे लेकिन मरे तो अरे 200 रुपए के वाज में पठा साजार पर मांग रहे हो लेकिन भाईसाब आप खेला चलाती हो ना इसका मतलब भाईसाब आपका जमीर जिंदा है और माफ कीजेगा जिसका जमीर जिंदा होता है वो आदमी मर जाएगा लेकिन कभी किसी के ऐसी दोलत पर हट नहीं जो मिए भीकारी नहीं लुटी हो नहीं अप महल है भाईसाब आप लेकित मेरी आगे ख़ल दी बाईसाब तुछाइए पकड़ लाद ये अपके जाए है आप जाए आप जैये तुछा आप जैये आप जैये अने बचिएना करोड़ पती के महल में चलाम बबेटी है अदो पाम प्रे इमनीningar कि लाड़की का बाप तो कड़ुां के ससूर ऐरना बाल अदमी लगता है अबे यह बहुiner hai रस्टेगर रसले के अमसी प्लाषण निचे तो मैं रोड़की मत्त दो इसको रसले के आठाडा से तुझे देख लूँ वा, चलूट नम्मर वाया ना, जा सब, जा सब हाई जैदी, हाई बच्चो, कहा गए थे, यूही, बाल को ज़रा गाड़ी सिखाने ले गए थी बेटे ये तुम्हारे माठे पे खून, क्या हुआ? कुछ नहीं अंकल वो, रास्ते में ज़रा सी चोट लगी तो, शायद खून निकल आया अंकल, आपने अपना कीमती रुमाल क्यों खराब करती है मेरे लिए? बेटे ये रुमाल तुम्हारे खून से जादा कीमती नहीं है, तुम लोग डॉक्टर के पास क्यों नहीं गए? अरे डॉक्टर वोक्टर छोड़ी अंकल, हल्की हल्दी लगाते ही न, सब ठीक हो जाएगा नाए नाए, पॉरण डॉक्टर इम्तियाज को फोन करो सोन्या दीदी, आप के रहे शिधर जी का फोन है ये, चल पायल डॉक्टर इस कामिंग हाँ ये, लड़की कौन है सेट जी? कौन सी? अरे जिसके माथे पर चोट लगी है अपनी बेटी है आपकी बेटी कैसे हुई? वो तो आपको अंकल अंकल बोलती है धनपसेट उसको भी अपनी बेटी सुन्या की तरह ही प्यार करते है मगर हकीकत में वो उनके माली की बेटी है भाराष्टा की 10 लाग की लोट्री का, वाहा राजस्तान के 5 लाग की लोट्री का, पिता जी, वाहा ये क्या कर रही है तु? मेरी कोई लोट्री की टिक्ट लगी की नहीं आभी तक? पिता जी, मैं आपसे एक बात पुछू, आप हर महीने अपनी आधी तनक्वा इन लोट्री के टिक्टों में क्यों बर्बाद करते हैं और लगती एक भी नहीं है, बच्पन से लेके आज तक मैं यही देख रही हूं इसलिए खरीता हूं यह लोट्री के टिकेट मैं यहां हूं मामा, मामा, कड़वा मिना था कड़वा अरे लाननत भेज, कड़वा भी कोई मिलने की चीज है मामे, कड़वा मर्सडीज में खूम रहा था मामा, वो इस तरह चालू है, उसने कड़वा की बेटी को फास लिया और खुद कड़वा बन गया अरे वो कड़वा बन गया, तो तू क्यों छलांग मार रहा है अरे मैं अपनी छलांग प्यां आ रहा हूं ना तुन्हें सेट धंपत्राय का नाम सुरा है मामे, में धंपत्राय का अहिए ख्याली बुलाव पकाने चुछ उसको फशाना है तो उससे मेल जोल बढ़ाना होगा मयल जोर बढ़ा रहा होगा अभी तो मिली थी थैंक्यzubोलि थी थैंक्यी बोला था न patrolने अरे कब बोला कैसे बोला कहा बोला मामे थूवा नमक क्परेज लगा आके बोलो हमा मुरा थो रही वाँ पाफाथ ही तू मामे, संडे की रात थी, पहली मुलाकात थी, मैं था, वो थी, और हल की परसाथ थी पढ़ जे, तेन मेरे से कही थी न, कि पायल के हफ्ते भर के प्रोग्राम का पता लगा क्या मामा तो मन ने उसके हफ्ते भर के प्रोग्राम का चार्ड चिफका दिया इदर ख़ुन या सबस्टरवर को सिंब और जाती कि गए लिधा आगी पर धर हम मतिर पढ़ सिना प्राव्मल्डी पढ़ाया तो बंदे सआग्या मैंने सबस्क्राव !! यार देल्दार तुझे कैसा चाहिए ? टकी अरे बाहं जा को सी और चाहिए ? अगे आगे अगे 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 अजीब लड़का है अगे बोलेनाथ मैं हर सोमवार को तेरे मंदिर के सिडिया घुटनों के बल चड़कर आता हूं वो भी अपने लिए नहीं दूसरों की फर्यार लेकर आता हूं प्रभू यह तो वही है, जिसने आकसीडन वाले दिन हमें बचाय था हे भगवान, मेरे घर से दसवे घर में शांती चाची रहती है उसके घर में चुला तो सिर्फ दिल जलाने के लिए रखा हुआ है भगवान, मुझे भले दस दिन के लिए भूका रख लेकिन शान्ति चाची और उसके सारे परिवार का पेट भर दे भगवान सारे परिवार का पेट भर दे यह तो कुछ भी नहीं है प्रभू मेरी पिछली गली में रहने वाले नारायन चाचा का दुख सुनोगे न तो तुम्हारा कलेचा दुख से छलनी हो जाएगा मालूम है उनके सारे शरीर में खुझली पहले मैं तो कहता हूँ प्रभू उनके सारी खुझली मुझे दे दे आप भी सोचते होंगे कि मैं क्या हर रोज आपको तंग करने चलाता हूँ मगर क्या करूँ मजबूर हूँ भुले का वक्त हो ना इसलिए भूला हूँ अच्छा प्रभू में चलता हूँ लेकिन कल फिर आऊंगा किसी और का दुख दर्द लेकर मादे हर हर मादे हर हर अरे आप एक बात पूछू हाँ आपने उनके लिए मांगा जिनके साथ आपका कोई संबन नहीं है आपने अपने लिए कुछ नहीं मांगा अब अपने लिए मांगने की मेरी जुबान में शक्ती ही नहीं रही आप जब अपने लिए मांगेगी न तो अपनी मांग में मेरी मांग शामिल कर दीजेगा मेरी अरद भी पूरी हो जाएगी और आपकी मांग भी सबर जाएगी मेरा मतलब है कि दुनों का भला हो जाएग चलता हूँ. नमस्ते. यह ना, मेरा भांजा है। नाम राज़ जा है। यह नाम सही राज़्जा है। बिल का मिराज़्जा है। इससे ना लोगों की तख्रिपे देखी नहीं जाती और इंसान तो इंसान ये तो जानवरयों की तख्रिफे भीने देज सकता जानवरयों की तख्रिफे proceeded अहां पर एंप को देखे उसकी जान बच्चा ली बैल को अहां तुनों एक ही दिल पैदा हुए थे था बलड गुरूप भी सेब था ओ पॉजिटिव मुझे लगता है कि राजा जी इंसान नहीं फरिष्टा है ऐसा शरीफ आदमी ना तुम्हेने जिंदकी में देखा है और ना ही सुना है इस तू क्यूट मैं आप सो इंब्रेस्ट अपर जे पीर निशाने पे लग गया लड़की पिटा होगी तेरे पे माँ अगली मुनाकात में आई लविए वोल दू ने ने इतनी जल्दी में ना भागा दो तो फिर क्या करूं अरे वह इकर जो फिल्म में होता है तिल्म में क ये एक हीरो ये और झारी को पठाने के लिए अना फ़ा continues too येप दो है मुन्बइहिं में गुंडों की कम थोड़े ना यह पब्लीक कम है गुंदे तो बहुत ज्यादा है मैं बुल्डोजर बोलेला है अब एक धक्य में तरी अख्य बिल्डिंग गिरा दूँगा समझार फोकट में बंकस मार रहला मतलब की बासुरी बजा सुन किसी बिल्डर को उठाने का है कि किसी शेट को लूड़काने का है कि खाली मैदान से जोपड़े अटाने का है कि जोपड़े को खाली मेदान में भी ठाने का है अपनी सब कोंट्राक लेता है अब चल तेरे मतलब की बासुरी बजा चाल क्या अबे बेंडी बजार की गर्दी में तेरी किसी ने पोकेट मार दी कच्रे की पेटी की पेदावार तो ये काम मेरे को दे रहा है अच्छा अब चल तो एक बात बता मेरे कूख के तेरे पाकेट में पाइसे कितने थे साट रूप अब धकान ये फोन के अंदर ही मुझ डाल के तरह को ऐसी गाली दूंगा ना क्या कि टेलीफोन एक्चेल में अंगार लग जाएगी फोन के अंदर ही फायर कर दूंगा ना सब्सक्राइब कर दूंगा निकलेगा शानी है नबस्ती जी हाँ समझते मतलब की बात कर जी आपका नामी बुल्डोजर है अब तेरे को मेरे से जास्ती को इस सॉलिटी दर दूसरा दिक रहला है कि लगाओ टकत तेरे गिरादू बिल्लिंग पानी के टंगे के साथ तेरे क यह का जी कैसा नामटा प्लमेर को दे वुरल्डोजर भाई उसका नॉल्ली पाया थोड फोड के उसका पाउड़ा बनाएंगे आदा तुम लोग पे छिर्केंगे आदा केरम बोड पे यार लाइप केरम बोडे तुम इधक्ता क्या है तुम नाम बोल बाकी अपने पे छोड़ क्या पा üzना य nehme ri comt Di कि मा के आख मा की तुम अवर भॉल थार बास कर नहीं यह इंदे बुल भाई पात कि मेरे बहान जे को नए गडर्की से प्यार वगया है तो प्यार में रोब जाड़ने के लिए न मैंने एक स्टोरी बनाई है उसमें आप विलन की तरह लड़की को जाके छेड़ोगे ये हीरो की तरह आएगा और आपको कुत्ते की तरह मारेगा अभी तक में रखो कोई पुलिस ने हाथ नहीं लगाया ये माचिस की कांडी मेरो क्या मारेगा अइसी तक कर दूगा ना कि इसके आरपार हो के तु भी तोपी समय निच्चे जाएगा भुल भाए भुल भाए मार खालो ना आपको मेरे प्यार की कसम तो ये काम कर काउंटर पेजा पैसा दे उस छोगरी का नाम एड्रेस दे उसका तिया पांचा करने का ही तोप लेके जाए बहात अच्छा लग रहा था तो ये मेरे गुलाब की कली मेरी चम्मक चलो इधर क्या कर रहे लिए चलना तेरो को हिंगिंग गार्डन लेके जाऊंगा अक्का मुंबई फिराऊंगा रानी बाग में पिंजने के सामने कड़े हो कि आप उन साथ में चनी खिलाएंगे ने ब ये जड़के को छड़ता है बनजी वो देख उसने है ना चाकु निकाल लिया सही टाइमे चला जा तो अरे भाईसा भाईसा मुझे अंदर चिक कर दूगा अरे बैंजी मुझे अंदर जाना दी एक खपड मारूंगी बैंज किसको बोलता है अरे चमिया कित्ती मेनद कराएंगी चलना में इदर के लड़की को छेड़ने आए गाटन में अच्टा कोई माईकालाल पैदाने वहला है जो बुल्डोजर को टाच करके निकल जागए तो आप उनका एमोशन में आगया एक छोकरी के एमोशन समत्ता है क्या जजबा कांसे आगए कि अजब बोड़ता है तू आता है कि खंडाला वो का है को अरे आज रवीवार है रवीवार के दिन पायण उड़सवारी के लिए खंडाला जाती है अरे खंडाला कहां से जाएंगे अरे वहां जाने के लिए तो हमारे जेब में फुट्टी कोडी भी ना है ओपर चेन बेज के पैसे लिए थे न तरने अरे वो तो गुंडों को दे दिये मामे ये तेना दाथ सोने का यह ना सब्सक्राइब कर दोणियित दाथ है तो इस बार चाहिए दाथ चाहिए और बानिजा चाहिए यह इस बारा हद प्ता कि यह रा खंडों कि यह बार्द में पर चलंगा जाए व्यार जब तदर्ग ऑजि के लुग पिदग जाएगा, लेकिन पाइल कगोड़ा बित्के का कैसे? क्यों पाइल के अद्वियों को आदवियों को कुझली की दवा दे दी है तो आद भी ना कुझली की दवा एग गोड़े की एगा उसकी टांगों पर बाहर है घोड़ा बिदक जाएगा उसके पाद अप्ला काहा हो जाएगा क्यों वह देख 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 पायल गोडे पर बैट रही है अजबी नहीं ना वो खजली की दबा हातों में लेकर घोडे की टांगों में लगा दी है पिछले बार गुट लग लिया था मने बरबाद हो गया था इस बार मैंने हिरो बनाइब जा रहा हूँ अरे यह कैसे बैठ गया अरे या तो कुछ सिद्धा हो या फिर गोड़े को लटा कर ऐसे तो गोड़ा कही और जाएगा तू कही और पाईल गंवरा नहीं आरा हूँ इसके मुंड़ी का और देक्रदन के असबस कहीं होगी यह कि दर ले जा रहा है ईट मामे न चाहा है वाय जूा पाया पाया बचा आओ पाहल कुझे बचालो में बचालो अर आरा हूँ पाहल पाहल गभराणा मत मैं खुद गभरादू याँ पाहल पाहल तुम बचलो मला कुछकर भर मिल Agora बया पाल, बया पाल मैं चुकाँ उए राजा ची। बया पाल मैं चुकाँ पाल लेकर में कुछुदी सकता पाल, पाल आरे अरे ये पाल री तो किरगी आपे, कआल ये रापे आया मामे मैं उठना चाह रहा हूं और मैं उठ क्यों ने रहा हूं आख दोक्तर बोल दिख रहा बोल अरे आप अने मुझा किस किसम की पट्टी बांध रखी है हाथ पाव बान दिये मैं खुजा भी नहीं सकता हूं कब खोलेंगे आप मेरे पट्टी तुम आस्पीटल का पूरा बिल चुका दो हम तुमको पूरा का पूरा खोल देगा अरे डाक्टर साहब मेरे प्यारे से बानजे का प्यारा सा परस है गुम हो गया आप है न इसकी पट साथ राजा नाम का पेशन्ट हाँ रूम नंबर 16 में है पूरा प्लास्टर में पैक्ट किया हुआ है मिल जाएगा मिल जाएगा वेरी इसी तुद्रेस हिम राजा ओ सॉरी राजा यह सब कैसे क्यों यह लो अंगूर खाओ राजा जी आपने इसकी जान बचानी चाहिए इसलिए आपका शुक्रिया दा करने आई है मामे मामे यह फिल्डिंग तो मैंने की मैंन आप दम मैच इसको कैसे मिल रहा है तु कुछ कर मामे भणजे में तेरा मम मा हूँ मैं नहीं करूगा तो और कोड करेगा तु लेटा रहे मैं आता हूँ बंद करने यह अंगूर खिलाना अरे मन्ने तो यह ससुरा बिमार गम और बदमाज जादा लागे है अरे यह अंगूर आये थी राज्जा के लिए और खा बिखारी रहा है क्या मतलब ओ जी मतलब यह है कि यह लेटा वह आदमी राज्जा नहीं है राज्जातम वह है तो फिर यह कौन है माइन अटवान देखा यह निटवरलाल है आप दोनों की दोनों इसे थोड़ी देर और अंगूर खिलाती रहती ना तो यह सारे अंगूर ख़तम करती है जी वह डॉक्तर साब नहीं इशारा कर दिया था तो हम दोनों यह आप मुझे देखने आ गई यही आपका बहुत बड़ा ऐसान है एहसान तो यह आपका मानती है जो आपने अपनी जान पर खेलकर इसकी जान बचाने की कोशिश की शुक्रिया मगर आपको यहां का पता किस ने दिया जब आपका घुड़ा बितक कर भागा था ना तो हमें यह पता लग गया था आपकी अगली मुलागात हॉस्पिटल में होगी जी नहीं आपका वॉलेट हमारे पास आकर गिर गया था जब आपकी रहे थे मान ले बढ़ जे अब तू पेट भर के अपना बतन खुजा हाँ परस बिल गया बोलना क्या रास्ते में तो कह रहे थी यह कहूंगी वो कहूंगी बोलना सो सोनिया जी पायल जी क्या कहना चाह रही थी जी कुछ नहीं देखिए अगर आप अपने दिल की बात अपने साथ ले जाएंगी तो मेरे मन पर पहुज रह जाएगा बोल दीजे ना जी मैं मैं बोलना मैं आपसे फिर कभी कहूंगी पायल पायल आप ही पता दीजे ना सोनिया जी पायल जी क्या कहना चाहती थी दरसल जबसे उसने आपको देखा है उसकी रातों की नी दुड़ गई है हर घड़ी खोई-खोईसी रहती है जबसे आपने उसकी जान बचाने की कोशिश की है ना तबसे उसको सच-मुश कुछ हो गया है क्या हो गया है उसको आपसे प्यार हो गया है औशाब kung जाता है अभै टिंगू तु सुदर जा इस हवेली का ओने वाना मालिक हो मैं आप कुछ भी बोलो आपको गराब नहीं लगा वैसे भी चोकी तर ऐसे ही होने चाहिए वरना कलको हमारी गहराजरी में कोई भी बहुत है कि आपके गहराजरी में कोई भी चोर उचका बंगले में घुचता आ ना वही वहां मेरे पिता जी है मैं अभी है बिलाते हैं मामे यह तो घास काट रहा है माल ली तो नहीं है पहाण जी तरने फिल्मों में नहीं देखा हर बड़ा आदमी है न अपने घर में घास काटता है हां लेकन क्यों वो इसलिए कि इन विचारों के पास पैसा बहुत होता है तो इनका इन टाइम नहीं आदमी के गले लगने का मजा और आनंद कुछ और है यहां बेटा जैसा में अब आदमी के गले लगने का मुजा और आनंद कुछ और है आँ बेटा जैसा मैंने तुम्हारे बारे में सुना था वैसा ही पाया है आँ बेटा अंदर आओ आओ मामे तु भी अंदर से घर को देख लोना आँ अंदर से घर देख मैं भार से देखता हूं भाई साब तरह दिखाओ न घर आई न चलिना कैसा आए गर पस क्लास कर देख कर देख कर रहा हूं मैं मैं तो सिर्फ यह सोच रहा था यह सब की सब गाड़ियां चलती है कैसी बात कर रहा हूं मैं अरे बाप रे बाप यह ठाट और यह सब कल मेरा होने वाला है इसलिए मैं तुम्हें यहां लेकर आया वर्ना मैं तुम लोगों को पीछे लेकर जाता है पीछे कहा अपनी खुम्रे में लगता है पीछे भुड़े ने अपने लिए कोई खास बेडरूम बनाया होगा इसी जल्दी से चाय लेगा है आप क्यों चाय बना रही है घर में बहुत सारे नौकर तो होंगे नौकर तो बहुत है लेकिन सब अमरीका गये हुए है यहां तो नौकर भी अमेरिका जाते है शादी के बाद दावाद को तो सीधा चान पे आँ भाई साब यह थंड़े थंड़े मैं अपने जीवन के भविश्य के बारे में सोचकर व्यस्त हो गया तो मैं उनसे ही बात करता करता अब मैं अपने पिताजी से बात करने के लिए अगर मैं आपको पसंद हो मैंने तो कभी सपने भी में नहीं सोचा था कि मेरी बेटी के लिए इतना शरीफ, सुशील और हुनहार कामाद मिल पाएगा अरे, नहीं, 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 क्या कर रहे हूँ पाड़े, बैठ, मा मैं, आखरी बार रिख्जा मा मैं बैठ रहे है आई यह सर, बाड़े, अरे, वो दे कोड़े कड़ुआ, अरे, कड़वे, बाड़े, बाड़े, नहीं, लगता है, वो आदमी आपको बुला रहा है को मैं इनको पेचा मानता नहीं हूँ, क्यों दिमाग खराब कर रहे है, चल बैठ, अरे, बाड़े, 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 अरे, अरे, मा मैं तो बड़ा हरामी है, देख क्या हम देखा कर रहा, अरे, इसका पिछा करें क्या, अरे, इसका पिछा करें क्या, इसका पिछा क्य अब तुझे ने अब तुझे कण्लों करेंके बुकाराया है। तुझे सुनाए नीडरा है। मैं आपसे कह रहा था ना यादमी आपको बाहर आवाज दे रहा है। मैं इसको जानता नहीं है जानता तक नहीं है अब तुम लोग को इसकी स्टोरी में बताता हूँ यह ना एक अमीर आदमी की बेटी को फसा के खुद अमीर बन गया के महलूम दिया कि मेरे जोने वह ना इचना उसकी तो शादी कर लेगा ना तो साड़ा सत्मे के बारे कुछी पर जाएगा अरे सेट जी मारा तो भाग खुल गया आप पदारे मारे ओफिस में कॉफी पियो छोड़के सेट करोड़ी मल जी मैं काली जरू बोल रही हूं बोलो भाया तोड़के मैं इसलिए फोड़ किया कि आपके साथ बहुत बड़ा धोक्ता हुआ है कि मतलब यह है कि राजा नाम के जिस लगे को आपने नौकरी पे रखता है ना वह बहुत बड़ा फ्राड़े जी उसके सारे स रिधा उसने मैं तो कहता हूं जी उसको फॉर्ण निकाल दो ठीक है ठीक है भाया तोड़के मेरे ससुर को भीकारी के अरिया था अब पता चलेगा आप ने मुझे बुलाया सर आईये है आईये है मारी आपिस के मुकदर को चमकाने वाले आईये अरे आप बैटिया ना जब अच्छा जब मिल जागा तो बुला लिएगा मैं फिर आईया हूं अब फिर के बच्चे में तन्ने इसी वक्त नोकरी से निकाल रहा हूं नई-दो क्या है अब रख नीचे कारण क्या है कारण एक हो तो मैं तेरे को बताऊं यहां तो कारणों का ठेर लगा हुआ है तो महीना हुआ तुझे ओफिस में 20 दिन की छुट्टी लेली 20 दिन बिना बोले नहीं आया और जो भी ओफिस में काम किया तुने धंका नहीं किया करेगा कैसे आता होगा तो करेगा ना और सबसे बड़ा कारण तो यह है कि तुने मेरी ओफिस के साथ फ्लॉड किया है तुम्हारे सर्टीपिकेस डिगरिया मार्चित जो तुमने मुझे दिखाया था और देखकर मुझे पसी ना वो सब लकली है जाली है तुम्हें कमटन के पास जाओ तुम्हारी बाकी के पैसे ले लो और इधर से चले जाओ आइंदा कभी भी इस ओफिस में कडम रखने की कोशिश की तो मैं थारी तांगे तुड़ा दूंगा अपनी जबान को लगा मदो तुम्हें मालू में घुस्ता की कर रहा हो वह राजा जो आने वाले कल का रहीस जादा बनने वाला है तो और रहीस अरे दो दिन में कटोरी लेके रास्टे पर भीक मांगते हुए नजर नहीं आया तो मेरा नाम करोडी मल नहीं आज तो ठीक है अपना नाम बनल लेकिल तैयार हो जा क्योंकि जैसा अदमी की बेटी के साथ मेरी शादी होने वाली है उसके सामने तुमारी अउकाद भिकार ही हो वाली है अल्ला के नाम पर देदे बात तो बताओ इस शहर का इससा कौन सा बेवकूफ इंसान है जो तुम जैसे निकम में अपना का रहा बेहुदा लड़के को अपना दामाद बनाना चाहता है ओहो अरे बेवकूफो बेवकूफो वह इतना बड़ा रईस आदमी है कि उसके लोगर भी तुम लोग से जाना रईस होंगे क्योंकि मैं चिलाओंगा तो तुम्हारे इस सड़ेवे आफिस की छत का प्लाश्टर गिर जाएगा और वैसे भी ऐसे घटिया आफिस में खड़े रहना हमारे जूतों की आन बान और शान के खिलाफ है ए मिस्टर आन एक बात तो बताओ यह तुम्हारे होने वाले ससूर इ निकारियों के पुरान यादा थे इसे छोड़ दो और तुम सुनो अपने सड़ेवे आफिस के पेपर तयार रखना बहुत जल्द तुम्हारे इस कबाल खाने को राजा जी खरीदने आ रहे हैं शिवनाथ जी आपका बेटा मेरा दामाद बने ये मेरे लिए सची गर्व की बात है लेकिन एक विनती थी ये रिष्टा तैय करने से पहले अगर आप अपने बेटे से भी पूछ लेते तो बेहतर होता संदी सौप बेटे से क्या पूछना हमार का ना बुझ्द बुजू को ने कोई रिष्टा बेटों से पूछ के नहीं किया मेरे शादी मेरे पयाजी नितय की ती आप तो मेरे बेटी की मजान नहीं की वो खान्दान की परमपरा को तोड़े या मेरे होकम के खिलाफ आवाज उठाए मेरी तरफ से आप रिष्टे को पकाई समझे अरे यह क्या कर रहे है अपने बेटे की सर पे सहरा देखना अपने घर पे बहू लाना माबाप का सबसे बड़ा स सपना होता है मा मैंने आप लोगों का सपना बहुत बड़ी जगह फिक्स कर दिया है इन बिचारे भीकरियों की पेटी के साथ शारी कौन करेगा बबाब जी शमाच चाहता हूं मकर जिस जगह पर हम लोग रिष्टा करके आए न वो लोग इतने बड़े लोग है कि उनके सा इतनी गाहे भैसे नहीं होंगी कि जितनी उनके पास इंपोर्टिट गारिया है शिवनाद जी हमें ये पता नहीं था कि आपने हमें बेज़त करें और हमारी पगडियों चालने के लिए घर बुलाया था चलो जी चलो कलेजा ठंडा हो गया पूरे विरादरी के सामने मेरे इज़त खाक में मिला दी अरे वह 20 गाहों का चौदरी है तुनों उसको भीकारी कई दिया अरे छोड़ी है आपका बहुत बड़ा समय आ गया है अब आपके दोस्त बताना मामा कैसे होने जी जीजा जी बड़े- मामा है भाण जा एकदम ठीक कह रहा है शेड जीज ने मूरज फाइनल करने लिए हैं ना आप दोनों को राजधानी एक्स्प्रेस से बुलाया है बवरी चलिए ना क्या सोच रहे है एक बात बता इतने बड़े घर की बेटी से तो शादी करेगा तो शादी के बाद वो अपने महिलों जैसे बंगले को शेर से छोड़कर गाउं की समिटी के मकान में रह करेगा मैं इस रिष्टे के लिए तैयार नहीं बाफ जी आपको यह रिष्टा मंजूर नहीं बिल्कुल मंजूर नहीं है क्या आप इतने बड़े घर के रिष्टे को ठोकर मार रहा है इसलिए कि मैं छोटा आदमी मेरे पैर जमीन पर है मेरे जमाग के अंदर मेरे वकाद मैं अपनी अपका जानता हूं वो शोद्री के सामने में सीना फुला के बाते कर रहा था क्योंकि वो मेरी बराबरी का था मैं इतनी उंची जगा रिष्टा नहीं करना चाहता कि जहां ऊपर देखते होत मेरे सर से मेरी पकड़ी निकल के मेरे ठोकरों में आ जाए ऐसी जगा है हैर बात में तेरा साथ दिया चाहे को सही हो या खळत है कि लेकिन आच कि आज मैं तेरा नहीं इनका साथ औहुंगी मा ये तु क्या गेरी है तुमेरा साथ नाज देगी खाबटा क्योंकि जब बेटे की शाधि हुती है तो मंडप मेँ माँ पति के साथ बैटती है और जिस मंडप में तेरे बाबु जी नहीं होंगे वहां बैटना मेरे लिए पाफ है तिरी इन मेरे साथ कोई नहीं दे रहा है अजिर्वाज भी नहीं देनी यार क्या। धरमशाला, मेरी सहली, मेरी बहन की शादी धरमशाला में? देखो बैटी मेरी इतनी आउकात हैं उत्रयमें कर सकता हूं न? आपसे आपकी आउकात पूछी किसने, यह मेरी सहली की शादी है. इसकी डूली मेरे घर से उठने जा रही है इसलिए इसकी शादी किसी धरमशाला वरमशाला में नहीं किसी शांदार होटल में होगी लेकिन मेकिन कुछ नहीं होटल मतलब होटल किसकी चिट्थी है बेटा आपके बाहिजा परदाब जी की चिट्थी है लिखा है लिखका है आने वाली दस तरीक कोर की बेटी की शादि है हम सब को वहां बुलाया है तो फिर में समान बाद लेती हुई शादी में जाने के लिए बाद जी सजामट तो बहुत अच्छी है और लाइटिंग का सिस्टम तो वारे गाओं की शादिय से बेटर है तो महां मैं यह पीचे के दर जारी है तक कर काटके आएगी अच्छा अणंदर मैं कैसे कोई sini है तो तो आप है न क्यों मजाग करते हो पेटे मैं तो सेज़ी का नौकर हूं इस हवेली का माली क्या माली मैं तरी जितने बी गुणगाउं कम है नजाने पिछले जनम में मैंने इसे कौन से करम किये थे कि इस जनम में मुझे ऐसा दामाद मिला है जो हर लालत से दूर जिसने किसी किसम की कोई मांग मुझसे नहीं की यह बगवान ऐसा निस्वारती दामाद आज की युग में मिलना तो एक तरफ सपने में भी दिखना मुश्किल है मैं चाहता हूं बगवान दुनिया में हर माबाप को ऐसा ही दामाद मिले और ऐसे ही रिष्टदार मिले जैसे कि मेरे दामाद का मामा है शादिलाल माम मैं क्या सोच रहा है भाड़ जे एरी मोह्बत के चक्कर मेरी देजिंगी चैन भी कुवाणभी बोबिंगली पर्सनेलीटी के लिए सोनने का दात बू legitimately तो हर वक्त अपने बारे में सोचता रहता जरा मेरे बारे में सोच मैंने क्या क्या सपने देखे थे बैया करके हनीमून करने राइंड जाओंगा लेकिन अब तो जिंद की में हमें दुन्या बर्के मेहमान आए घृ कर समय गर इतना चोटा फैर करो तो घर कतम हो जाता है तो इसलिए हम ने हमने कि सुहागरत का इन्तिजां कि है अच्छा हो अधे मां में मैं इंति जाम किया है अप कर दो कर दो मैं तुमसे कहना चाहता था मैं ये कहना चाहता था कहना ये था मुझे ये मुझे कहने दे तो मैं पूरी रात यूहीं कहने में ही गुजर दोगे क्या मामे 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 इन भैसों की नाणी मर जा है इन भैसों ने मेरा इधर उदर शिंग मार मार के मेरे शरीर में गुंब्डे बना दी अरे शरीर क्या तेरी तो पूरी जिंदगी में गुम्रे पड़ गये हैं घर से गया गाउं से गया अब डॉक्री से भी गया अगर ऐसे पूरा टाइम चलता रहा ना तेरा तो मन ने भी कुछ सोच रहा पड़ेगा बस मामे तेरी सोच से तो मैं बरबाद हूँ तू अब मत सो आदमी की वफादारी और इमानदारी का इंतहान लेते हैं और अगर आदमी उन्हें पसंदा जाए तो सीधा नौकर से जनरल मैनेजर तक पोनो तैयार है ? मैं जिसा आठ माद बनना चाहता था उससीर है, नोकली नहीं करओगal रहा है, तो किते लियो आठ कर Гल 단 कि तुने दाठ की बात की, मैं तुम मेरा की तूड़uts you साथ मैं दाठ तोड़ दे पर तन नोकली मी करने ही पड़ेtest बाणजी जी यह मेरा दामाद है उस दिन ये शादी में तो बहुत दूबला था यह चाने कितना मोटा कैसे हो गया ने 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 शेड़ जी मैं तो राज्य का मम्मा हूं इनका दमा तो मेरे पीछे खड़ाया जा बाणजी मामे सामने से हटेगा तो आऊगा ना बोजन भारिया में टाइम लगेगा जल्दी करना अचले फिर नमस्ते जी मैंने तुम्हें कहीं देखा है नहीं सेड़ी मेरे यादाश बहुत पगड़ी है आपने मुझे कहीं नहीं नहीं मैंने पहले तुम्हें कहीं देखा है सेड़ी आपने उसे शादी में देखा हो गया अरे शादी म बस छोटी मोटी नौकरी पे लगा दीशे बड़ी महरबानी होगी। सेट जी! सेट जी! वो खिस्तर का भाई है ना बीमार हो गया है इसलिए काम छोड़कर नेपाच अलगया है। सेट जी उसी की जगह पर लगा दीशे बड़ी महरबानी होगी। वो कड़ता क्या था? जड़ू बोचा! वो कड़ता क्या था? जड़ू बोचा! मुझे वो तीनों ट्राफ्ट रड़ी चेह है। जी! अब वो जो चार बजी की मीटिंग उसके लिए सबको बोल दिया है ना? जी! The meeting has to happen because it's very important. Yes, sir! था day! मैंने तुम्हीं देखा था ? नहीं देखा थ एका बोल रहुना अपको देखा होताः तो मैं आपको बोल देता नहीं देखा नहीं देखा है, मैं बोल रहू हो नहीं डाह कुन है आप मैं में चैकलत के लिगना है मिठेखा है मातयो इस जैके daaga Гह था का देखिए दिते कौन आए ओर है आपको सम्धियो मंत था आप इस करीब के घर पधारे बड़ी महरबानी हुए आरे तु खड़ा-खड़ा मुख्या देख रहा है जा जागर पाइल से कहें कि उसके सास व ससुर जाएं जब आग जल्दी जी शाब जी एक बात पुछो जरू पुछी दुरा मुझवान ये गार ये आप ही राजा की ससुर है जी हाँ आपको कोई शक हो रहा है तो फिर आप ये घास क्यों काट रहे थे हूं वह तो मेरे पुछते में काम है पुछते नीकाम आपकी बहु भी आ गए आए आए नमस्ते माजी खुश्य रहों सदा स्वागन रहों अरे बेटा तू तो काला टीका लगाया कर कहीं तुझे किसी की नजर न लगे देखिए आप तो हमेशा मेरी बेटे को निकमा नालायक कहते थे लेकिन उसने एक ही काम जिंदगी में ऐसा किया है जिससे उसके सारे आप धुल गए हमारी चांद सी बहु जो लिया है वो बेटी मुझे अपना ससुर्णी अपना बाप समझना और मुझे वही लाड़ माग है वो भी देंगे अरे इसी बहु मिलिए कि जी करता है पहले दीन दिल की किताब इसके सामने के रख दूँए ले विती ले अच्छी भाई साथ हमारा बेटा का अंदर हो ना भाईजी आईए टल ले पहले सुर्णी अईख लेख ले बाठटा कि ले ले लेड़ारा बाबजी कास आए लेस की काइख जी जा जी तुल उन कर दो करा था अप ni roul कभु पर श़ादि 가장 एक खाने pati काम को रचिद से करना चाहिए और आपधी पीने ना इस एक हएग लिए यशा करात्या कर सो कर दो तो इतना अच्छा गर छोड़के मैं गस्थाउस में रहूंगी जी आप रहे नहीं सकते हो नहीं यहां पर यहां पर है पेस्ट कंट्रोल चल रहा है काहे का कंट्रोल वह ना शैर में कीड़े मकोड़े बहुत होते हैं तो उनको मारने के लिए दवा छटकनी पड़ती है दो तिन दिर के लिए घर बंद रखना पड़ता और लोगों को गैस्टाउस में रहना पड़ना है तो अब है ना सारे वही पर एकजाद इकटे रहेंगे अरे फिकर मत कर वेटा हम लोग तुछ से थोड़ी मिलने आये थे हम तो बहु से मिलने आये थे उसको अशिरवात दे दिया हमारा काम हो गया अब यहारो कि क्या करेंगे शाम वाली गाड़ी से चले जाएंगे अरे भाई साब ऐसा किसे हो सकता है क्यों नहीं हो सकता अभी तक आपने हमें सेवा का मौका भी नहीं दिया और आप जाने की बात कर रहे हैं मैंसाब क्या है यह अपने बेटे से मिलने की जिद कर रही थी वरना फुरसत है ही नहीं फसल पक्के तयार खड़ी एक दिन भी देर की तो सारी फसल खराब हो जाएगी अब फिर अपने घर की बात है फिर आजाएंगे यह भी ठीक है तब ऐसा कीजिए दो मैंने बाद हमारी बेटी सोनिया की सगाई है तब आप जरू आई अगा आ यहां और सोनिया कौन है बागु जरू मेरे साली समझ यह ना तो कह रहा था के पाइलीन की अकलौती बेटी तर फिर उसकी बहन कहा से आई तो मैंने कब कहा कि सगी बहन है अन्यैंगे सगी है इसलिए उसकी सगाई है आरे बाबा, हांक आँखे लिए ना आरे अरे अख्या रिद्री, वैसे पी पीप चाहिए पी लो न, मैं बोल रहा हूँ, पी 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 लो यार मैंने तुम्हें कही देखा है मैंने भी आपको कही नहीं देखा कही नही देखा? पका नहीं कि दाइट कि ए डाइटा फिसन करोपती शेट शेट आपको बोल रहा भाई सब्सक्राइब तुरेसे कहरे नोटन की बाद करोड़ पती सेड़ की एकलोती बेटी से शादी करने वाला है तो फिर यहां वेटर बन के काई को गुम रहा है सेड़ी क्या बात है क्यों आप लोग मेरे दामाद का मज़ाग उड़ा रहे हैं इसलिए कि एक दफाई हमारे मुँपे थूक के हमारा मज़ाग उड़ा के गया था नहीं नहीं सेड़ी यह ऐसा नहीं कर सकता यह बहुत नेक और शरीफ बच्चा है शरीफ और यह अगर यह श सब्सक्राइब नकली मार्क से चाली और जब मैंने इसे सवाल किया तो यह कहता है करोडी तू काहे का सेट है तेरे से भी बड़ा सेट में बहुत जल्द बनने वाला हूं तेरी ओफिस के काज़़ा तयार रखना मैं उसे खरीदने वाला हूं ओ याद आया तुम इसके ऑफिस में थे इसकी फैक्टी खरीदने की बात कर रहे थे मैं भी उदर था और तुमने मुझसे कहा था कि जब दो बड़े आदमी आपस में बात कर रहे हों तो मुझ जैसे चोटे आदमी को बीच में टांग आड़ाने की क्या ज़रों थे अरे ध होती है और कहा था कि चौराय पे खड़े रहे कर भीग मांगोंगे अल्ला के नम पर दे दे बाबा कहा था ना भूल जाओ पार्टी है कम और इंजॉय सेल्फ कम बेटा कम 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 फगेरट आईये आईये आबे आईये कम कम चेरप करतांब आईये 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 एडें Dad सबने आतांबे आईये आईये खार्श कर फो possibile我 तूने मेरा मजाग उड़ाया है भूल गया अपनी योकात अब अपने सूट के बटन खोड़के उसमें अपनी योकात टटोल अब टटोल विरा बेखुफ जाले भूल गया अब जिस गाव के अंदर तु भैश चरा कर गोपर बेच कर रोट्टी खाया करता था उस गाव के सरपंच का एकलोता बेटा हूं मैं और इस मैफिल में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो सूट में अपनी योकात छुपो के बैठें और चोटे अब तु खुद चरभापटी की मोटी बेटी को पठा कर खुद करणो पती बन गया यह व्यों करोणो लड़की अमीर सप्रा देखता हैं तो मने देख़ा तो कोन साविपाप किया है किअ कि मेरी पाप दिया में दखक्दिर बड़ी खराब निकली कि अंगर पूझे क्या पता था कि जी से मैं कर वपती की बैटी तुम को सेड़ धडबत रहा है इस बंगड़े और कोटिक का मालिक समझता रहा मालिक क्या यार तुम तो कंगाल पती निकले मैं सच बोल रहा हूं यार बुरा नहीं मानना यार तुमारी बेटी से शादी करके मेरी तो जिन्दगी बरबाद होगी आप खामका पताजी पर इल्साम लगा रहे हैं उन्होंने कभी नहीं का कि वो अमीर है उन्होंने आपसे शकर इतना हुपज़ लग्रेगा अमा तुम हरीगो हरीब लोगो मैं रोंगें नहीं गाड़ीं में कुम ना रोज क्प्ड़े पहनना कि शुक्तव हो मैं जाना और मैं तो फरेम में आगा इयार वैगाध्यतन कि मुटे मुझे मालू मौन होता कि तुम एक वाली की बेग कर तुमसे शादी करता है कर दो ये अबे साद गोपर में फसे हुए तलोए अबेटाद माधी दर आया अच्छा क्या तुने यार मेरी पॉल को गहीं बहुत अच्छा किया तूने अले मैं तो भागने का भारा डूरा ता मिरे को चांस मिल गया सोच रहा ता कि बीजी के साथ ताज मैं खाना काऊंगा ये ताज के भेरे का ये टुपा मेरा लिए मेरे को इसा नहीं करते तेरी बात सुन तो तुम्हारी ब्याता है उसका कोई कुसर नहीं है चाहिए तो मुझे जूते से मार ले लेकिन उसे छोड़कर मैं जा मैं तुम्हारे सामने हाथ जोड़ता हूं मेरे से इतना काम नहीं होता यार बरतर माचो कपड़े दो मामे यह फटका मार के जो मेरे को जिन्दगी में फटका लगा है ना क्या बोलू मैं मामे मैं बर्बाद हो गया ना बेटे ना रोते नहीं मैं जानता हूं वह बहुत नेक और अच्छा लड़का है वह तुम्हें छोड़कर नहीं जा सकता बेटी वह वापस आएगा देखना खल सुपर जरू आपस आएगा वह बेटा आएगा शराब पीकर जवानी में कौन नहीं भैगता है अगर वह तो इसमें टेंशन की को बात नहीं है कम ओन चेर आप चेर आप फ्रेंट्स कम ओन चेर आप और इंजोई असल्व कॉमारण जी वो कावा सुनी नहीं तो नहीं है घर के बुद्धु लॉट कर लॉट के आए मामे तु सच बोड़ता है ना मेरा मूड खराब हो जाता है ले पोरा घर और ये रहें बुद्धु अरव तारो कोई राजा जी बाबुदी बाबुदी आगे आगे कौन क्या बुल रहा बैटा दोनो कौन दोनो अरे वही मामा दी और राजा दी राजा जी आगे मेरा चांद और मेरा बच्चा कैसा है तू ठीक माम जीते रहे मगर बहु का है आप भी कमाल करते हैं बहु पहली बार घर आ रही है तो जाहिरे तांगे में होगी अरे अभी तक उसका ग्रह प्रवेश नहीं हुआ तो घर के अंदर दाखिल कैसे हो सकती है फैर मैं आर्थी लेक्या आती हूँ बहु नहीं आई है मां बहु कि नहीं आई है जी जाजी आपको तो पता है वो मेलों में रहने वाली अमीर लड़की है तो उसने है ना शहर चोड़के गाओं के मामुली जोपड़े में आने से साफ इंकार कर दिया जी पता है वो कौणपती बाप की इकलोती बैटी है ना पहले तो राजजा जी क कि जादनी बिदा हो गई फिर उससे प्यार करने लगी और फ्र दो चार दिन में होईं अना उसके प्यार का रहम उतरना चालू हो गया और मा जैसे ही उसको मेरे गरीबी के रंग के बारे में पता लगा ना उसमें अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया पत्राइजी बेटा जवानी में तेरी आदाश का मज़र हो गई है तेरे ससर का नाम सेट धन पत्राइए नहीं है परताप सिंग जो धन पत्राइए की यहां अदना सम्माली है उसका नोकर है सर्वंट स्कॉटर में रहता है कर दो दो ने हमसे लाग जूड वला मैं वहीं पईजान गया था अगयर फिर भी इजद के लिए मैंने तुछ नीका वहना तू अपने सुस्राल में अपने ससूर के सामने अपनी पत्नी के सामने शर्मिनदा हो जाता पानी-पानी हो जाता जहां तक मेरी बहु का संब्स है वे तो साख्षाद देवी है झो वा लड़किएं से जो शुख में कम दुखमें जियादा साथ देती की कि उसने तेरा साथ नहीं छोड़ा है कंबंख तुउसको चोड़ा भागा है है क्योंकि तुने उसके दौलत की लालज मुससे शादी की ती और जब रजय जी कैये सच है तेरी खामुशी कह रही है कि तेरे मन में चोर है तूने उसे छोड़ने की हिम्मत कैसे की तूने अगली के साब ने उसके संग साथ फेरे लिये थे और हर फेरे के साथ एक वचन होता है एक कसम होती एक वादा होता है हुआ एक हर कसम हर वादे को लाद मारके चलाया आज तक जो कुछ भी तू नहीं किया अपनी मर्दी से किया आज तु मेरा फचला सुने आज के बाद तुछ पर इस घर के दरौाजे में अरुस टॉबा दर फ identify जिस जिस दिन मेरी बहुच घर की इस घर में रापेस आएगी रषिए लकिन है वरुिया यह दर्माद हर यह थिछ पर बन happens मा मैं वा नहीं जाओगा तु बाबुजी को समझाना बाहर का रास्ता उधर है मा इस जगा पर मेरा भी बरोबर का दिकार है मैं नहीं जाओगा का भाची जाओ बरो फिससे Ephraim कर दोस्ता उपलोपा बरोबर का रास्ता रास्ता तेसे है का लगा वाचा धरख याओगा रास्ता reichenला खर थास्तादा उग्मागा उब वलोभर उना जाद़ है सब्सक्राइब लेकिन माने मेरे को थपण मारा ना मामे, मरेको अच्छा नहीं लगा मतलब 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 यह कि जितनी बड़ी गलती मैं की थी न अ मा मामे चल ये मुंबई चलना है मेरेको पर मुंबई जाने के पैसे कहा है एक मड़ी देख रहा है क्या चेक कर रहा है अब क्या मन्ने बेचेगा तेरे को तो कसाई भी ने खरीदेगा मामे अरे तू पू सोच ना जा तो जाए कैसे ना तू भी सो सकता है अरे मैरे पास इतनी अक्कल उती तो मैं तेरे साथ ठोड़ी रहता और फिर भी सोच थीक है मामे, सोच लिया, सोच लिया, चलो, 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 तो कहा हमार के सब किसाब चुदाई, और मैंने हाट में से पहले-पहले मुंबई के लिए निकलना हुआ है, पापा जी, अगर आप बुरा ना माने, तो ये सारी की सारी बोरिया उठा कर मैं ट्रक में रख दू, इस हमाली के बदले, आप मुझे मुंबई ले जाओगे, ओ पापा जी, अगर मैं ये बोरिया अंदर ना रखूँ, और हमाली ना करूँ, तो आप मुझे मुंबई ले जाएंगे, आप इनकी बातों का पुरा मत मनिएगा, इनकी तरफ से भी मैं हमाली कर दूँगा, पकी ओ पापा जी, आपने ट्रच्पू रोब दिया, बहाद दरसल यह है, जब तक दो चार रोट्टी से पेट पुझाना कर लूँ, तो यह गाड़ी निया चलती मुझे, ओ चार दिन का सवरा है, डादी, ये लीजे प्रताप अंगल के लॉट्री के टिकेट, चेक कर लीजे, परताप, परताप, अरे, इसे पकड़ जा रहा, परताप, परताप, क्या हुआ मालिक, क्या हुआ मालिक, आरे, परताप, तेरी दस करोड की लॉट्री निकली, मेरी और लॉट्री, नई से ची, ठीक से देक लीजे एक बार, देखकर तो बतारों परताप, 10 कोड़ की लॉट्री निकली या तेरी, 10, 10 करोड की और, मेरे लॉट्री और 10 करोड, मै, फेट, हम अमीर होगे,पारेटी, य॥ियए यक्पिन नहें आरहे हम लोगे,बब छॉट य॥े कि अंड गाउद सोफ म्लेट की помог लेखोंपार हम लोग घुन शोएре हम लोगे हम अमीर होगे फुली विस्थिए पुन्हीक डिसट लिखवड मेल साथ अपने हमको नहीं पेचाना ओजी पिछानेंगे कैसे हम पहली बात फखवारा से जो आए हैं अरे कहीं तुम बनवारी के पुतर तो नहीं हो आहो जी करेक्ट करेक्ट अचा चाचा जिरूबा पहुत वी सार बाद भी लागा ना ताभी मैंनों पुचाल लागा अरे पाएल पैर दिदी अच्छा पतर है खोतेया ओए होए मैं सतके जावा मैं वारी जावा इननी सोनी कुड़ी इननी सुशील कुड़ी नो वो नसीब जलाद छड़ के चला गया कुता कमीना लेकिन चाचा जी आप चिंता छड़ देओ कि इससे शादी कौन करूगा हम खुरबानी देंगे चाचा जी हम आगए है ना यह मेरो छोटो प में अपनी पायल को लेने आया हूँ अब वो यह लेति यह नहीं लेति तो कह गयी उन्होंने नया बंगला को को 10 क्रोड की लौँटृइ लगी है उसकारोड अरे वांटे सुना तभी दाश करोड की लाट्री लगी यह उनको खाल में, अपनी दबी खुरेने आया हूं पैसा मागने के लिए नहीं आया तो फिर तू आज भभावा कम görün करी है तोड़ा है तूने दिल अरे जिद्दिकर पैसा कमाने का सप्टा देखा और अजब पैसा मिल रहा है तो पर मैं भी आइना तेरा दिमाग ठीक करके रहूंगा यह लेबाली के तेरा प्रॉब्लेम धूर हो जाएगा जाओ अगर आपने मेरी इच्छा पूरी नहीं की ना तो मैं आपके पैर में क्या पूरे बदल में कुद्ध कुद्धी कर दूगा पहर चोड़ पहर चोड़ बोल कि क्या दुख है दुख की स्टोरी इस तरह है कि मेरा यह बाण जाए नाम उसका है राज्जा मैं बहुत प्यार करता हूं उसको परस्नेलिटी बढ़ाने के लिए अपनी परस्नेलिटी डाव पर लगा दी रहना उस सब्सक्राइब एंस्म ज्यादा कर ले हूँ अगा कर रहे हो चैनल करो कि मेरे कशल नजी लड़की शादी को कर दो कि मेर ंखा दूंच से शाड़े क्या है चाब के नीचे क्या है चाकू के नीचे केक है नहीं है कोई मामूली केक नहीं बाबा का केक है असर की अविना वापस नहीं आता यह ले बालक यह केक तू जिसको किलाएगा वह तेरे प्यार में दिवानी होकर आई से भागेगी जैसे मजनु की पीछे लैला, रोम्यो की पीछे जुलियेट, उसके पीछे वो, उसके पीछे ये, तेरे पीछे कौन, समझ गया, समझ गया, समझ गया मैं, सेकरेटरी, वो बीस लाग का जो चेक है न, वो खनना एंखना कंपनी को मैं तो आपको बस ये केक खिलाना चाहता हूँ, केक? हाँ, आज मेरा है न, हैपी बत डे है, जी, ओ जी, खालो ना जी, नहीं तो मेरा दिल तोड़ा है, और अगर आपने भी मेरा दिल तोड़ दिया न, तो मैं तो पूरा ही टूट जाऊँगा जी, और टूटा हूँगा को जी लोसी मैखाए है करने का बाग जो अर एक परने की शादी ख़ाले ही आरे मैं मेरा बस रोठी शिखा चाहलें। अज तक मैं कभी पेड पे नहीं चड़ा। लेकिन कुटिया की बच्ची तूने है ना मेरे को आज पेड भी चड़ा दिया। अरे मैं तरी आफ जुडता हूँ, तू चली जा। अरे चली जा। मेरा इंतधार क्यूं कर रहे हैं तू? अरे चली जा। अरे कहा घुशे जा रहा है इतनी भी तमीज नहीं कि kis साथ में से कैसे बाते करनी चाहिए जानते हो या कौन है इस घर का थामाद है दामाद जो जो गलती की उसके लिए माफ़े मंगने के लायक तो नहीं हूं मगर मैं अपनी गलती का एसास कर चुका हूं और मैं अपनी धर्म पत्नी को लेने आया हूं मैं जानता हूं बेटे तुम अपनी पत्नी से बहुत प्यार करते हो उसके बगार तुम रह नहीं सकते मैं तु यह भी जानता था कि एक दिन उसको लेने के लिए तुम वापस जरूर आओगे इसलिए मैंने तुम्हारी पत्नी को शादी के उसी लाल जोडे में सजा के रखा है जिसमें उसने तुम्हारे साथ साथ फेरे लिए थे वो कमरे में तुम्हारे पत्नी इंतजार कर रही है जा उसे ले जा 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 अगला टु मोरे आसली मोचबत असली धर्म पत्नी अरसमें मेरे बेटी सितना नहीं इं।ας था इन नहीं पेशाई की था था उसने सब के सामने तुने मुझा जली किया था और इन पैशो के वजए से तूने मेरी बेटी को ठुका दिया बेटी का दर्द तो वही समझ सकता है जिसके खुद की बेहन या बेटी हो तु क्या समझेगा तुम्हें पैसा चाहिए ना उठाओ उठाओ जितना उठाओ सकते हो और अगर ये भी कम है तो दूसरा कमरा नोटों से भराओ आए लेके जालो कि नीत बात याद रखना पैसा द पत्नी के माद पतत्नी के हैं आप कियों बेट से इस सारे शहर के सामने अपनी बीवी को सलील करके उसे ठोकर मार कर चला गया अरे मर्द पत्मी की इज़त और आपरू के लिए अपनी जान देते हैं उसे सरे महफल बदनाम नहीं किया करते हैं और तुमने तुमने तो सारी कहानी ही खात्म करते हैं लेकिन फिर भी एक सलाह देती हूं तुम जवाल हो तुबारा शादी तो करोगे ही लेकिन जिस दड़की के साथ भी दुबारा शादी करो उस करीब को कभी किसी के सामने जलील मत करना उसे महनत की रोटी खिलाना क्योंकि महनत की रोटी के एक मेवाले के लिए पत्मी अपने बाप की करोडों की दॉलत को ठुकरा सकती है लेकिन शायद तुम यह नहीं समझोगे तुमने बिल्कुल ठीक समझा यान एंजानम मैंने ऐसे रास्ते पर कदम रख दिया है कि मैं जितना अगे बढ़ता जाओंगा मेरे मंजिर उतनी ही दूर उती जाएगी यह बाबुजी ने बहुत पहले कहा था कि जब दिमाग काम नहीं करे तो बस उपर वाले पपरोसा रखो और आगे बढ़ो तो भाईया हम तो आगे बढ़ते आप जैसे बड़ा इंडेसलिस्ट अगर इस फैक्टी को खरीद ले तो यह फैक्टी नजाने कहां से कहां पहुन जाए मैं तो कहता हूँ यह हिंदोस्तान की टॉफ फैक्टी बन सकती है कि हट फैक्टी है अब जैसे जानते हुं क्या अच्छी तरह से जानता हूं यह काम करता है जे हाँ, आफ काम की बात करते हैं, मैंने इस जिन्दगी में काम के पीछे इतना दिवाना इंसान आज तक नहीं देखा तीन महिनों से काम कर रहा है, लेकिन दस आदमियों का काम अकेला करता है नजाने कौन से जुरून सवार है इस पर, नजाने कौन सी दिवानगी है, जब भी पूछो, अजीब सा जवाब देता है, बलके मैं तो यह कहूंगा, अजीब सा शेर पड़ता है कहता है, जो दाग माथे पर है, उसे पसीने से मीटाना है, जो इजड़त डूब गई है, उसे किनारे लगाना है बहुत खुब आपने मुलाकात करवादू मैं? नहीं, कोई ज़रूद नहीं और उसको पता नहीं चलना जीकि मैं यहाँ पर आया था क्यों? है कोई बात, आओ बेटा, आओ, आओ बेटो, यह जो तुम्हारा बाप खड़ा है ना, इसके दिमाग में थोड़ी सी अकल डालो क्यों, क्या हुआ? बेटी, यह जो पैसा होता है ना, इसके पाउं नहीं होते हैं, लेकिन पाउं वाले से सोगोना ज्यादा तेज भागता है इसलिए, पैसे को भागने से रोखने के लिए उसके पाउं में बेडियें डालनी चाहिए बेडियों का मतलब समझती हो, इन्वेस्टमेंट मालिक, मैं तो एक गमार आदमी हूँ तुम चोपरों मैं तुम से बात कर रहा हूँ, नहीं न, मैं बेटिया से बात कर रहा हूँ बेटि, कल मैं एक steel factory देखी है, उसके आगे बढ़ने के chances बहुत अच्छे हैं मैं चाहता हूँ कि वो factory तुम खरीद लो मैं? नहीं तो गाए घास काटने वाला है जाता हूँ कि वह factory तुम खरीद लो. क्यों? जैसा अप थीख समझे उंकल का ओप obey का में दरी क्यों उठो आप उठें ना अग या वाभी मुझे भूख नहीं है लोग कड लो गल सुनिकी कुछ आया है ना कुछ पीया है ऐसी तरह कैसे चली यहां तो बहुत गर्मी है बस इतनी सी गर्मी से घबरा गई जरा नजर घुमा के तो देखो बस चिताग के आग में सिर्व को इसलिए जल रहा है ताकि उसकी बीवी उसको वापस मिल जाए बहुत जाए राजा भाईया राजा भाईया आपको मनेजर साब में बुलाया है अरे भाई इतनी जल्दी नहीं है पहले खाना तो खालो अरे खाना तो जिन्दीगी पर खाया है अब उच काम कर लें बाद में खाना खालेंगे चलो चलते कि मेरे टीफिन कहा गया राजा भीया चले मुस्तवा टीफिन कहा है ने खाना है ना हमारे पास दोनों बैके खाना खाते है चले साथ में खाते हैं आज साथ में बिस्मिल्ला करते हैं कि आज के दिन हर सुहागन अपने पती के हाथ से कुछ लेकर करवा चौत का व्रत खोलती है आज तुम दूर ही सही तुम्हारी जूटी रोटी खालूंगी मैं समझूंगी मेरा व्रत पुरा हो गया जी दे रहा जी दे रहा मेरे मखनो वर्त खोल लो सेरदा कुछ खाता नहीं ते सुख गया तुसी किया यह पाइल पैन यह क्या कर रही है तु भाई चोहर सुहागन अपने पती के लिए करती है कॉन सा पती आपकी कितने पती है अब कोई हैगा मेरा भी एक ही पती है राजा देखा देखा जी आपने इस ने राजा की लिए व्रत रखा तब इतों मैं काौँ की स्वेरेसे से कुछ खाया तीया क्यों नहीं जी सुनो अगरे राजा की पास वापस चली गई तो पिस साट कि होगा मेरे प्यारे मक्षनों तुसी पिकर ना करो तुरे अपने मक्षन ना कमाल देखो ए व्रत एदा राजे वस्ते आखरी है आज इते बाद सारे व्रत साथे चिंदे वस्ते रखेंगी मैं जरा चाचा जी नूं मिलो आपले अरे बस करें और कितने दिल भगाएगी बाबाजी मेरे को बचा लो आरे भाग भाग के मेरे पैर में चालने बढ़ गये हैं इस शेर की कोई गली कोई सड़क नहीं बची जहां पर इसने मुझे ना भगाया हो समझ गया बालक लगता है वो तुमसे ज्यादा प्यार करने लग लुसी एक इसी जानवर का नाम लगता है चार पेरो वाली जानवर वो देखो एसे खड़ी है जैसे मेरे साथ है ना साथ पेरे लेकर ही मानेगी लगता है रॉंग नुमर लग गया ओ बाबाजी सब कुछ रॉंग हो गया केक खिलाना था एलफ और लक्षमी को और खा लिया है ल पोर लूसी तुम्हारी जिंदगी की कडवा हाट में समझ गया यह कडवा हाट करने के लिए यहली आपरद केक यह और तुमन सेन तर लक्षम करने लगए यह कि Satarag लग ज़े तो मैं ने थ हैं पनलता ने दस जो़ा हूं आप मिस्चर वही ओस दिन वाड़ा आज फिर से केक आज जी क्या है जी ना मैं टूमी का बस्टे है तो जब तक मैं टूमी के एक-डो रिष्टेदारों के केक नहीं किलाऊंगा तो वो पूरा मान जाएगा दिन तूट जाएगा उसका करने दूब उस दिन आपका केक नहीं खाई मैंने मुझे बहुत तलाख? आप एक बाप होकर अपनी बेटी को तलाख लेने का मशौरा दे रहे? इसलिए कि मैं अपनी बेटी के पती को अच्छे तरह से जानता हूँ कि वो कितना नीश, कमिना और मक्वार इंसा हूँ मुझे उसकी कुछ परवा नहीं, लेकिन आज वो एक मेहनत का शिंसान है, पिताजी मैंने खुद अपनी आँखों से देखा है, वो अपनी मेहनत से अपना और अपनी पत्नी का पेट भर सकते हैं पिताजी तुम इस कागस पर साइन करती हो या नहीं? नहीं! संदी जी वो कर लो, कल ससुर भी आ गया शमा करना संदी जी हम लोग शाद गलत वक्त पर आ गए हम लोग यह सोच करा आए थे कि हम अपने बेटे में और बोग में सुला करा देंगे पता नहीं था कि यहां पर तो नौबत तलाग तक महुँ चुकी है आप हुमरे राजा से इसलिए नाराज थे क्योंकि वो कामचोड था दूसरों के पैसों पर आश करना चाहता था दूसरों पर बोश था लेकिन यकिन करिये भाई साब हम इसा बिल्कुल नहीं है उसे ऐसास हो गया है कि अपनी मेहनत की कमाई का मजा कुछ और ही होता है उसने अपनी गलती का प्राइश्चित कर लिया है और प्राइश्चित से बढ़कर कोई ससा नहीं होती आज मैंने अपने बेटे को ट्रैक्टर में फसीन अपाते वे देखा तो जिन्दगी में पहली बार मेरा भी सीना फकर ते भूल गया मुझे भी लगा मैं नौजवान महनती बेटे का बाव देखे शिवनाच जी आप अपने बेटे की लाख सफाय पेश करें लेकिन उसका मुझे पर कोई असर होने वाला नहीं है मैं उस बेज़जद इंसान को अपनी बेटी कभी नहीं दूँगा आपका बेटा उस दिन हमें इसलिए ठुकरा कर चला गया था कि हम घरीब थे लेकिन आज मैं आपके बेटे और आप सबको इसलिए ठुकरा रहाओं कि आज मैं अमीर हूँ अच्छ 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 तो कहानी की असली वुनियात यह है मैं तो अपने रूठे वे संधी को मैनाने आया था मुझे क्या पता था कि मेरा संधी जो है उसे बड़ी जल्दी दौलत की हवा लग जाएगी पर माफ का ना भाई यह जो सारी दौलत और शान और शौकत है यह आपके अपनी मैनत की कमाई हुई नहीं है के लोटरीं से आई हुई है लोतर एक क enroll का जुबा उतार दौव पर इतना मत इत्रह आए आप थो लोटरी के पैसे को चुँरिकलत उनुं गईड़ति क्या यह दिजह allora टेट 110 एह तुम जैसे बिखारी हो कि नहीं? देखे भाई साब, आपको जारा ही बत्तमीजी कर रहे हैं अच्छा, मैं बत्तमीजी कर रहा हूँ तो यह मुझे मारेगा ले मारो जे देखे भाई साब, यह बात ठीक नहीं है आप जो कर रहे हैं यह तरीका नहीं है दूढ़े में, चलो दर चलो दर चल, चलो दर चल अभुजी आप क्या करने आए आपर? बेटा हम आपनी बहु से मिलने आए थे अरे काहे की बहु? अरे काहे की बहु? यह लोटरी के बल पर अमीर बनने वाले इनके रिष्टे भी लोटरी की तरह होते लोटरी लग गई, आदमी करोड़ पती नहीं लगी तो काहे का पती वैसे मेरी यह राय मेरे ससुर जी की बारे में मेरी पत्नी की मेरे बारे में क्या राय यह मुझे नहीं वालू चल वा, आशे तु चल मैं आता हूँ सुनो उस दिन मैं तुमसे माफी मंगने के लिए आया था तुमने मुझे माफ नहीं किया मुझे बहुत सुनाया तो तुमारे बोलने का मुझे इतना बुरा नहीं लगा जितना आश तुमारे चुप रहने का लगा है मुझे बाबुजी और मेरी मा की बेजती हुई यह लेओ, तुम आल हो गया, साला हराम खोर बत्तमीज, अपनी बुराईयों को चुपाने के लिए, खाम का हम सब गोल बेट गरते लागया, भई हम कुत्ते हुए, तो चाचा जी भी तो कुत्ते हो गया, और नहीं तो क्या, सेड जी, अब मेरे लिए क्या हुकम है, लो कर लो यह क्या है, पिता जी वो कागजात है, जिन में मैंने लिख दिया है, कि जितनी भी दौलत आपने मेरे नाम की थी, मैं वो सारी दौलत आपको वापस दे रही हूँ, और अपने असली दौलत के पास जा रही हूँ, अपने पती के पास, मतलब तो अपने बाप को छोड़ कर चली जाएगी, मजबूरी है पिता जी, बेटी पती के पल्लू से पल्लू बाद कर अगनी के जितने फेरे लिती है, बाप का हग उतने ही गुना कम हो जाता है, और प अपने पती का हग आपके हग से साथ गुना ज्यादा है, क्योंकि मैंने अपने पती के साथ साथ फेरे लिए है, नए जीवन में प्रवेश करने जा रही हूँ, आशिर्वात दीजे जाने से पेले मेरा भी फैसला सुनती जा, आज तो इस घर के आशो आराम को ठोकर बाल कर जा रही है, लेकिन एक बाद याद रखना, गल, अपने गरीब पती के घर में बरतन मांचते मांचते तेरे हाथ घिश आए, और चूला फूंकते फूंकते तेरी आँखों में आसो आजाए तो किसी तक्ये में मूँ छुबाकर रोना, लेकिन इस घर की तहलीज में दोबारा कदम मत रखना आपचा, तक्ये में मूँ छुपाने की नौबत नहीं आएगी पिता जी, मैं अपने पती की हैसे जानती हूँ, अपने पती के घर में शायद मुझे सर रखने के ल आज़ेगी और हम लोग हाथ बलते हरे जाएगी, इतने दिन से हम चाचा जी की सेवा कर रहे है, कभी नम की लसी, कभी मिठी लसी, और कभी अलू का पराठा, ओ जी अलू के नहीं, घोबी के पराठे, ते मूहली के पराठे, और वो जो सुरसु का साख खाया था, की डाल के है वो कुछ नहीं, पत्ता है बेन, रोल सर्विस वकर बल ली जा रही है, खुडिये, चाचा जी की इतनी सेवा करने के बाद, तु क्या सुचती है, क्यो मारा चिंदा कुवारा दा जाएगा, बिल्कुल तियार करके ना आय हूं मैं, अब सोड़, जो मैं कहता हूं, चुप यह क्या के रहे बेटी तु, मैंने अपनी आखों से देखा है बाबुजी, वो कमीना मक्षन और चंदा, पाइल और माली काका को जबरदस्ती उठा कर ले गए है, और वो पाइल की शादी चंदा से कराना चाहते है, इसका मतलब है, जो कुछ हो रहा है, मेरी बहु की मर्ज काई का संदी और काई की बहु, जब वो लो कोई रिष्टा ही नहीं रखना चाते है, तो हम लोग क्यो नाता रखे, नाता तो तु तुमने थोड़ा है, राजा पाइल ने नहीं, वो तो आज भी अपने पिता का घर छोड़के तुम्हारे पास आ रहे थी, सिर्फ इसलिए कि वो तुमसे बहुत प्यार करते हैं, कोई प्यार बार नहीं करती है, सब ड्रामा आए, ची, तूची, राजा, मेरा बेटा पत्थर से हीरा बन गया, उसके मुझ से यसे शब्द अच्छे लगते हैं, मेरी भू को नहीं लाएगा, अरे नहीं बाबोजी, मेरा खुन तो आप खाने का दिल कर रहा है, तो जा रहा हूं ना पाल को बचाने, न मैं भी तूआ रहा हूं, तो चल लाएगा तो तूग रहा था, ऐ खुडिये, मैं तुझे आखरी बार कहता हूं, ये शादी को चोड़ा पहले, नहीं, कभी नहीं, बैंद बाद कर, एक तो लड़की श पता चला कि तु कितना जनील इंसाने मक्षण, मैंने तुझे अपना बेटा समझ कर सीने से लगाया, और तुने मेरी पीट में ही चाकूख हो दिया, चुपाई चाचा, तुने मेरी पता आशाता है नहीं, हम कमीने नहीं, बताई शी कमीने आगे है, हम पैसे की खतर, मैं शुधा मरंकी कि फिर से शादी करने जाने हो, कॅनुस अई, चून में चुर्म है, ज़िए आथाफ, अपक्रिया है? कि अधियों के पट्टे की पाल से शादि करना आ ना तुम इस पागल अदमी मेरे संसुरी की ज्यादा धादा अपना आ लेकिन पाल पती तो मैं हूँ तो इसकी ज्यादत का पहला अगदार तो मैं हो गया ना? पाल को तलाग नहीं देता तुम्हारा शाला ज्यादात का पूरा है भरत हना शाहिव पटात आए तो ने समय बन्साइब यार में यह बन चाहरा हूं कि मैं पाल को तलाक देनें को तियार हूं तो कागे भी लाया है छात में तुसको ताल लगा दे तुका धिर गया यार आना जाए का पैसा के लिए कि आ पहर経त है को Daar अरे आके फाड़कर तर लेफ्ट में क्या देख रही हो इतनी सीटी बजाए समझ में लिए जो चाप खड़ी रहो और आप क्या खुजा रहे हैं जब तक 50 लाग रुपय नहीं मिलेगा ना मैं नहीं साइन करूगा अचैंज तो पहसे शोटे खिंज़े तो तो पर अचा रही है तो इसा करो तो प्रियाने के तोड़ी तो पर देदो मेरा भांड तैना इसमें से थी पैन निकालके चाइन कर देगा तलाग नाभी चाहिए जेवर देने वाली ने पहले कहदती हूं अच्छ अपए मेरी माह ने दियते जीवर नहीं दूंगी लाग दो लाके जेवरों के लिए क्रोडों की तॉला चली जाएगी उतार मैं नहीं करती ओचिंदे इदर आँचिंदे पाड़ा पड़ी दीदीको अच्छा ओठीक है चिंदे उतार दे कपड़े मैं नहीं उतार नहीं तुम्हें नहीं साहिन करूँगा ओधेदा पुतर तुझे दूले इट्रेस पेड़ी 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 उतार दे पकड़े फर दीदी पुणजी होर की कर रहा है नहीं पुचली है में और कुचली इसको बोलाव उतार दे दे तीख़ी उतार शु Azure गरूiden उतार रहा है उतार दे लगॉम्ह कर दार दे थार तुमने आर क्यो रहा है मार क्यो रहा है तेरी शाधी हो रहे हो निवे चटी में खड़ा है। जल चल के कपड़ मदल के हाते। लाओ जी फड़ाओ। लाओ जी सारे जेवर। लाओ जी में त्यार हो के आया। ओ साब मुझे मेरे पैसे देजो, मुझे आमरीशपुरी के शूटिंग में बैण में जाना है। अब जाना है। तो खौल इसको। औरे मेरी जीजी, औरे मेरी रोली पोली जीजी, मेरी प्यारी जीजी, जी जाजी, जी जाजी तु इतना मोटा कैसे हो गें रहे है। ओ साब, लेकिन तुम मुझे क्यो दूबला करें। मुझे आमरीशपुरी के शूटिंग में बैण बजाना है। मेरे पैसे देदो। मेरे जीजाजी को प्रशान देखाए। मेरे पैसे देखाए। शादी हो इनी पैसे मागता है। बैण बजा। स्वाहा, आज से आप दोनों पती-पत्नी हो गए। जीजाजी, दोका। इदी, दोका। देखाए। यह मैं हूँ। अरे, क्या कर रहे हूँ। मेरी बीबी मुझे माव कर दे। माव किया। अजीज, तुनिये तौ। तो बहुत ताकत है तुम्हारी बाज़ों में। आप अरे, मोटे है। आप कहा दिया। आप कहा दिया। कि पदstudy पहलो इंग कि अ Мих täält आभन हैइज हैज से सूल न हुआं प्र आप आपि अपि अमर बेधुल अभाश्ट कि पताल के मैं है प्रवाइब नमार बने नमार बने आरदोंगा ओड़ देदी नंगाओ गया सिसरा लोकार लोगा तो लाड क्यों नी ना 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 नी यह कच्छा लिशे गिर रहे हैं कच्छा मैं पगड़तीया तू लड़ पुतर मेरी दीटी अहांगी आगे मारना थे लाल है जी लूकर, लूकार, बने टी वाहा तूलम्य मैं देखभा झाल हो ही अहागी प्रष्भर प्रक्जार में पादिन, पॉरो, जघकनकिएर के अप्रेट्न ए छुपेais, पताशे हैं ए辉 वेते हैं झाल Stitch ए इ मैं जिए। BUT अभी कंचा तो नीचे नहीं आएगा अच्या नहीं आएगा लेकिन उपर जाएगा एउँ दिद्दी, दिद्दी कच्छा हो दार देता, दिद्दी, दिद्दी किते ते आए, अरे, आरे , कच्छा को लेता है Sugai तुमा के मारूंगा आये आये इंस्पेक्टर गुमा के चलिजा अच्छा के अब लग से टाइम पर आ गाए मेरा तो लड़ने का बिलकूल मूड नहीं था मेरे पैसे कोन देगा मेरे पैसे दीजे मुझे अमरिश्पुरी के शूटिंग में बजाना है दो मिनट और रुख गया तो तुमारी बैंट हम बजा देंगे चलो बागो ऐसे और सुनो तुम तो चोकीतार थे न बंगले पे साफ वो मेरा जुडवा वाई है तो फिर एक मेरे अब चुपने से क्या फाइदा चलो मेरे साथ चलो मुझे मुझे माफ कर दे मत मूले टाइम नहीं है मेरे पास जो बड़े बुजर्गों का काम है न वहीं करिए आप बस चलो घर चलते हैं करोड़ों की दौलत है तुमारे सिवाए उससे समाने का कौना ना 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 अब निया युआयाले का बॉद बड़ा हराम खोरता मैं मैं बडी मुश्किल ससुद्रा हूँ बाभूजी मेरे बिल्कुल ठीक कहते थे कि अपने दो हाथों के कमाईवी रोटी होती है ना वह खाने का मज़ा ही कूछ और है वह दूसरों के करोणों में नहीं है नहीं है ओ मामे, और किदर रह गया तू? महानजे, डिस्टब मत कर. मेरी कहाणी का दी एंड बहुत अच्छा हो रहा है. तू अपना काम कर, मैं अपना काम करूंगा. अज़े, और मामा करूंगा!